नमस्कार मित्रों, आप देख रहे हैं चैनल AaniPro और मैं आपका जाना पहचाना साथी हार्दिक। मित्रों, सर्दी तो अब की बार इतनी नहीं आई है, इसलिए काम अच्छा चल रहा है और वीडियो थोड़ा सा लेट से बनाने का रीज़न होता है। नमस्कार मित्रों, आपका पुनः स्वागत चैनल AaniPro पर। रियल एस्टेट के मामले में एक अच्छा डील के लिए प्रसिद्ध यह चैनल AaniPro और मैं आपका दोस्त मित्र हार्दिक। दोस्तों, आज जो ये मेरे पीछे ठीक प्लॉट आप देख रहे हैं, एक ये 100 गज का प्लॉट है जो करीब 20 की फ्रंट है, 20 की फ्रंट है और 45 की गहराई है। 20 फीट की गली में बिजली, पानी, पक्की गलियां, सारी सुविधाओं के साथ भारत की राजधानी दिल्ली क्षेत्र आनंदपुर धाम में। अब आपको मैं सबसे पहले ये गली दिखाता हूँ। ये देखिए, ये गली है जो करीब मेरे हिसाब से गली 20 फीट की गली में 100 गज का प्लॉट आनंदपुर धाम कराला। आनंदपुर धाम कराला में ये प्लॉट आज लेकर मैं हाजिर हूँ, जिसका फ्रंट 20 और 45 की गहराई। आप देख सकते ठीक मेरे पीछे पानी का कनेक्शन दिल्ली जल बोर्ड, जो एक दिल्ली सरकार की संस्था है, पेयजल उपलब्ध कराती है। तो यहाँ पर पेयजल उपलब्ध है, बिजली, पक्की सड़क मैंने आपको दिखाई दिया। और यहाँ से यदि मैं आपको कंझावला रोड कहूँ तो कंझावला रोड मुश्किल से 2 मिनट की ड्राइव है, तो आप अपनी बाइक से 2 मिनट में कंझावला पे पहुँच जाते हैं। कंझावला रोड वही है जो बुद्ध विहार होते हुए, वाई ब्लॉक होते हुए, अवंतिका होते हुए पुलिस लाइन चली जाती है, सेक्टर 21 महाराजा अग्रसेन हॉस्पिटल बेगमपुर, तो उसी रोड पर आप मिल के चले जाते हैं। यह पूरी कॉलोनी बहुत साफ़ सुथरी है और यहाँ पर आपको पूरी कॉलोनी में कहीं पर भी मीट की दुकान या किसी तरह के नशा दारू वगैरह की दुकानें नज़र नहीं आएगी। कॉलोनी में मंदिर और गुरुद्वारा दोनों ही उपलब्ध है। आपको यहाँ से वॉकिंग डिस्टेंस पे, मतलब मैं समझता हूँ कि करीब 500 मीटर आप चलेंगे तो 12वीं तक का आपको पब्लिक स्कूल भी है, अच्छा स्कूल बना हुआ है। और दो स्कूल है, सरकारी स्कूल आप सोचे तो यहाँ से करीब 1 किलोमीटर दूरी पर सरकारी स्कूल है जो कराला के अंदर है, बारहवीं तक का वो स्कूल है। UER 2 की मैं बात करूँ तो आप कराला रेड लाइट से जाएं और UER 2 पे वहाँ पे एग्जिट दिया गया है और एंट्री दिया गया एक्सप्रेस वे का, जो सोनीपत वगैरह से होते हुए, हेलीपैड रोहिणी होते हुए और रसूलपुर गांव के पीछे से होते हुए, मुंडका होते, द्वारका होते हुए वो NH 8 जयपुर वाले रोड पे चले जाती है। यदि आपको जयपुर वाले रोड मतलब गुड़गांव जाना होगा तो अपनी बाइक से आप 20 मिनट में एक्सप्रेसवे से आप जा सकते हैं। यदि आप सोनीपत जाते हैं तो वहाँ भी 15 से 20 मिनट में आप पहुँच जाएंगे। रोहिणी सेक्टर सैंतीस अड़तीस यहाँ से करीब 1 किलोमीटर है। यदि इस कॉलोनी में मैंने स्कूल, गुरुद्वारा, मंदिर की बात बता ही दिया आपको, मार्केट की मतलब रोज़मर्रे की जो ज़रूरत की सामान है आपको सारी चीज़ें इस कॉलोनी में उपलब्ध हो जाती है। और इस कॉलोनी के आसपास है रूपाली इंक्लेव, शिव विहार और उत्सव विहार, भगत सिंह कॉलोनी। तो ये नियर बाई में है, सभी दिल्ली के पिन कोड 110081 पर है। यदि आपको यहाँ से मेट्रो स्टेशन की बात करूँ तो आपको रिठाला मेट्रो जाने के लिए करीब 5 किलोमीटर, और यदि आप मुंडका मेट्रो जाना चाहते हैं तो यहाँ से भी बसें भी जाती है और जा सकते हैं मुंडका मेट्रो, वो भी करीब पाँच साढ़े पाँच किलोमीटर। लेकिन प्रपोज्ड मेट्रो स्टेशन जो है यहाँ पर UER 2 के साथ साथ निकलेगी तो वो करीब करीब आपको 1 किलोमीटर पे मिल जाएगा। तो मेट्रो 2026 की प्लानिंग में है, उस टाइम इस ज़मीन की कीमत बहुत बढ़ जाएगी। तो दिल्ली के अंदर कहीं भी आप ज़मीन देखें तो अभी दिल्ली के इसी कोने में है जो अभी उपलब्ध है। तो सबसे बड़ी बात है कि आबादी के बीच में बिजली, पानी, पक्की गलियों के अंदर यदि प्लॉट आज भी उपलब्ध है तो दिल्ली क्षेत्र के इसी क्षेत्र में उपलब्ध है, पिन कोड 81 वाले में। इसी रेंज में आपको भाग विहार वगैरह में या मीर विहार में ज़मीन मिल तो जाती है, लेकिन वहाँ के रहन सहन में थोड़ा सा डिफरेंस है, जो शायद उसी रेट में आपको यहाँ मिलेगा जो ज़्यादा सुविधा के साथ है। तो मैं समझता हूँ भाग विहार का ऑप्शन यदि आप देख रहे हो तो शायद उससे बेटर उसी रेट पर आपको यहाँ मिल जाएगा। तो ये तो मैंने आपको बता दी कॉलोनी के बारे में। यदि आपको यहाँ पेट्रोल पंप जाना हो तो यहाँ से पेट्रोल पंप, क्योंकि भाग विहार वाले, मीर विहार वाले पेट्रोल पंप यहीं पे आते हैं, तो आपके प्लॉट से मुश्किल से 1 किलोमीटर पर पेट्रोल पंप है, सीएनजी पंप है और पुलिस स्टेशन भी है और मजिस्ट्रेट का कोर्ट भी है, एसडीएम कोर्ट भी यहीं पर है। ये सब 1 किलोमीटर पे, 1.5 किलोमीटर पे आपको मिल जाती है। कॉलेज तो आपको सेक्टर 21 में Maharaja Agrasen college, Maharaja Agrasen hospital, international hospital है। सरकारी हॉस्पिटल की मैं बात करूं तो आपको संजय गांधी हॉस्पिटल जो करीब 9-10 किलोमीटर है, राजीव गांधी कैंसर इंस्टीट्यूट 9-10 किलोमीटर है, बाबा अम्बेड भीमराव अंबेडकर हॉस्पिटल है गवर्नमेंट का, जो अब कॉलेज भी है वहाँ पे, मेडिकल कॉलेज भी है, वो भी करीब आपको 9 से 10 किलोमीटर है। और हेलीपैड होकर आप जा सकते हैं तो रिठाला मेट्रो जाने में आपको ज़्यादा देर नहीं लगेगी। आप मुश्किल से 4 से 5 मिनट में आप रिठाला मेट्रो अपनी बाइक से पहुंच जाते हैं। तो ये सब सारी चीज़ें मैंने कनेक्टिविटी बताई और इस प्लॉट के बारे में मैं आपको साढ़े बाईस का फ्रंट है, चालीस की गहराई है। बैक कैमरे से प्लॉट के अंदर भी लेके चलता हूँ और वो भी दिखाता हूँ। इसमें कोई सज्जन अभी रह भी रहे हैं यहाँ पड़े। हाँ, पॉकेट फ्रेंडली ज़रूर होने वाली है। जो ये रेट आपको मैं देने जा रहा हूँ मात्र तेईस हज़ार रुपये गज पे है, मतलब तेईस लाख में आपको यह सौ गज। मोल भाव आपका अधिकार है। हर चीज़ देखिए, जापान में भी मोल भाव बहुत होता है और इंडिया में भी मोल भाव बहुत होता है। तो जो भी आ, होगा, जो थोड़ा सा नेगोशिएबल जहाँ तक हो सकता है, बहुत बड़ी बात तो नहीं कह सकता हूँ कि आप कहें कि तेईस की चीज़ अब बीस में लगा लो, ऐसा तो नहीं होगा, लेकिन जो भी होगा दो सौ, चार सौ, पाँच सौ जहाँ भी होने का होगा वो तो डिपेंड करता है जब आप पहले प्लॉट पसंद करें। कभी भी आप वीडियो देखकर प्लॉट ओके ना करें, कभी एडवांस बुकिंग की बात नहीं करें। हाँ, कभी-कभी हमारे साथ होता है कि बुकिंग ज़बरदस्ती कस्टमर करके जाते हैं, मैं मना करता हूँ। जब उनको लगता है कि ये प्लॉट का कस्टमर सामने एक बैठा हुआ है तब जाके ऐसा हुआ है मेरे साथ। लेकिन मैं कहता हूँ जब आपको पसंद आ जाए तो एक अपना मोटी रकम लेके आइए, तो थोड़ा सा प्राइस रेट तोड़ने में अच्छा रहता है। तो बीस एक परसेंट आप लेके आ जाइए, बुक कर दीजिए, बयाना का अपना रिसिप्ट एग्रीमेंट बना लीजिए और जो भी करें लिखत पढ़त करें। हमारी आपके ठीक है, एक दूसरे के विश्वास बनना है, अच्छी बात है, लेकिन बिना लिखत पढ़त के कोई भी एक कदम आप आगे ना बढ़ाएं कि आप भी शांति से, मैं भी शांति से, सब लिखत पढ़त होकर ही आप रिसिप्ट लें, कोई भी चीज़ रिटर्न लें। तो चलिए मैं आपको प्लॉट के अंदर लेके चलता हूँ, बैक कैमरे से दिखाने की कोशिश करता हूँ।
तो मैं आपको यह फ्रंट दिखाने की कोशिश करूँ। ये जो आप दीवार देख रहे हैं तो अपनी जो दीवार है ये छः फीट ऊंची है और ये कोठरा बना हुआ है। इसमें अभी एक बच्चा रहता भी है जो अपना स्टडी शायद कर रहा होगा। तो ये ईंट वगैरह सब आपको फ्री मिलेगी। छः फीट की दीवार चारों तरफ में है। देखिए आप, नालियाँ भी यहाँ पक्की है, सड़क गली भी पक्के टाइलिंग के साथ है और इसलिए बिल्कुल साफ सुथरी नज़र आ रही होगी। और ये पानी का कनेक्शन है दिल्ली जल बोर्ड का। तो वो जो आप देख रहे हैं ना, ये लास्ट यहाँ तक साढ़े बाईस फीट के फ्रंट के साथ है। आप इसमें चाहें तो सवा ग्यारह के फ्रंट के साथ पचास गज भी ले सकते हैं, जिसकी कीमत आपको चुकानी पड़ सकती है बहुत ही वाजिब मूल्य ग्यारह लाख रुपए, साढ़े ग्यारह हो जाए या ग्यारह हो जाए। और यदि पूरा लेना चाहते हैं तो तेईस मांग रहे हैं वो, अब बाईस पे हो जाए, जितने पे भी होगा वो देख लेंगे जब आपको पहले पसंद आए। तो ये हम अंदर लेके चल रहे हैं आपको। ये देखिए थोड़ी सी गहराई है, तो मैं दिखाऊं कि यहाँ सबसे पहले ये टॉयलेट और ये बाथरूम बना हुआ है। मीठे पानी की सप्लाई अच्छी है, यहाँ पे आ जाते इस टाइम से। और ये पूरा ग्राउंड आपका, ये 100 गज का दीवार आप देख सकते हैं, अच्छी ईंटें लगी है, 6 फीट ऊंची दीवार है। और राइट साइड में, बैक साइड में दीवार आपको नहीं मिलेगी, आ, फाउंडेशन है। और ये 6 फीट दीवार राइट में और लेफ्ट में और फ्रंट में। तो ईंट आपको फ्री मिल रही है, इसलिए थोड़ा सा एक्सपेंसिव लग रहा होगा आपको, लेकिन एक्सपेंसिव नहीं है जिस हिसाब से मैं देख रहा हूँ कि उस हिसाब से ठीक है। देखिए मांगने को तो सब मांगते हैं कि 24 दे दो, 25 दे दो, लेकिन ये 23 कह रहे हैं तो अपनी 22 पे बात बन जाए या उस जिस पे भी बने, मीटर लगा हुआ बिजली का। और अब मैं आपको प्लॉट से लेकर चलता हूँ, हमारा सफ़र शुरू होता है कंझावला रोड के लिए, जो हम कराला रेड लाइट के पास निकलेंगे। तो चलिए सफ़र पर ये 20 फीट की गली से होते हुए अच्छे अच्छे घर दोनों साइड आप देख रहे हैं, और आप लेफ्ट से भी निकल सकते हैं मेन रोड पर, और मैं राइट से ये सरकारी रोड पर आ गया। ये सरकारी रोड से होते हुए मैं निकल रहा हूँ। यहीं पे आगे चलकर देखिए अब दोनों साइड घर है, बड़े बड़े प्लॉट हैं, इन्वेस्टर्स के प्लॉट भी हैं, आबादी अच्छी है और घर बने हुए हैं। मुझे लगता है कि बाइक से शायद एक मिनट ही लगेगा जो मेन रोड पर आने में। यहाँ से लेफ्ट चलेंगे तो पुनः आप उसी प्लॉट पर जा सकते हैं और हम राइट में मुड़ जाते हैं। ये देखिए चौड़ा सा रोड, मुझे लगता है 60 फीट या 50 फीट चौड़ा रोड होगा। ये स्कूल है जो एक सीनियर सेकेंडरी पब्लिक स्कूल, आपके प्लॉट से मुश्किल से एक मिनट पर बच्चे स्टडी कर सकते हैं। यहाँ दो दो पब्लिक स्कूल है, गवर्नमेंट स्कूल मैंने बता ही दिया आपको 1 किलोमीटर पे है, सेक्टर सैंतीस अड़तीस एक किलोमीटर। यदि लेफ्ट चलते हैं तो Maharaja Agrasen college, Maharaja Agrasen international hospital, Begumpur, Rama Vihar होते हुए, पोटकला होते हुए, आप बुद्ध विहार होते हुए अवंतिका पहुंच जाते हैं, पीतमपुरा। और राइट में जाएंगे तो कंझावला चले जाते हैं। ये चौरस रोड और स्ट्रेट मैं आ गया कंझावला रोड पर। इसी रोड पर आपको पेट्रोल पंप है, सीएनजी पंप है, जो सब प्लॉट से 1 किलोमीटर की दूरी पर हो या 1.5 किलोमीटर हो। कोर्ट है, एसडीएम कोर्ट, और आपको सामने आप इधर से बस ले तो आप मुंडका मेट्रो स्टेशन भी जा सकते हैं और लेफ्ट में रिठाला के लिए भी आप जा सकते हैं मेट्रो स्टेशन, जो कोहाट इंक्लेव के लिए भी जाते हैं, या आप पीतमपुरा पहुंच जाए तो कनेक्टिविटी की सुविधा है। और पेयजल ये है हमारा लेफ्ट उधर को गया, राइट कंझावला की तरफ बसें आ रही है, यहीं पे बस स्टैंड है। तो मित्रों, आपके बहुमूल्य समय हमारे चैनल पर देने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। लाइक करते रहें, सब्सक्राइब करते रहें, शेयर करते रहें अपने सभी मित्रों को और किसी प्रकार से मदद करें। तो यह प्लॉट तेईस की डिमांड है, बाईस में मिल जाए।